नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ziva Study पर। मैं अंकिता जांगीर। तो आज हम बात करेंगे जो हमने सीरीज़ शुरू की है प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स को लेकर। सेकंड ग्रेड में जो हमने ग्रुप डी का जीके का पेपर था वो सॉल्व कर लिया है। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो आप वो क्लास भी देख सकते हैं। और आज हम सॉल्व करेंगे ग्रुप सी के जो जीके का पेपर है उसको, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न है, फूटा देवल मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? फूटा देवल मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा राजसमंद में। जो फूटा देवल मेला है वो राजसमंद में आयोजित किया जाता है, ठीक है। अगला सवाल है, कजली तीज का त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? ठीक है, कजली तीज का त्यौहार मनाया जाता है बूंदी में। और कब मनाया जाता है? भाद्रपद कृष्ण पक्ष की तृतीया को, ठीक है। भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है कजली तीज का त्यौहार। और कहाँ का फेमस है? बूंदी का फेमस है। अगला सवाल है, सांझी के रूप में किस देवी की पूजा की जाती है? कि सांझी के रूप में माता पार्वती की पूजा की जाती है। सांझी होती है जो हमारा श्राद्ध पक्ष होता है, भाद्रपद पूर्णिमा से आश्विन अमावस्या तक, तब जो है कुंवारी कन्याओं के द्वारा सांझी बनाकर उनकी पूजा की जाती है और सांझी के रूप में माँ पार्वती की पूजा की जाती है, ठीक है। अगला सवाल है, मादलिया आभूषण महिलाओं द्वारा शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? ठीक है, मादलिया आभूषण जो छोटे बच्चे पहनते हैं, हमने देखा होगा, तो ये पहना जाता है वक्ष यानी कि गले में पहना जाता है, ठीक है, मादलिया आभूषण। अगला सवाल है, मानचरित्र रासो के रचयिता कौन है? मानचरित्र रासो के रचयिता कौन है? इनमें से कवि नरोत्तम। कवि नरोत्तम जो है वो मानचरित्र रासो के रचयिता है। साहित्य में आप ये भी एक नोट कर लेना कि मानचरित्र रासो के रचयिता कौन है, कवि नरोत्तम। अगला सवाल है, अग्नि नृत्य का उद्गम किस स्थान से हुआ है? ठीक है, अग्नि नृत्य का उद्गम किस स्थान से हुआ है? तो इसका उद्गम हुआ है कतरियासर बीकानेर में, ठीक है। जो जसनाथी संप्रदाय के लोग हैं, जो जसनाथ जी को मानते हैं, उनकी संप्रदाय की मुख्य विशेषता ही अग्नि नृत्य है, ठीक है। अग्नि जो अंगारे होते हैं उन पे वो नृत्य करते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, राजस्थान का राज्यपाल निम्न में से किस विश्वविद्यालय का कुलाधिपति नहीं है? हमें पता है कि राज्य के जो विश्वविद्यालय होते हैं उनका कुलाधिपति जो होता है वो राज्यपाल होता है, पर पूछा इनमें से कौन से का नहीं है, तो ये जो है, ये जो राज्य के विश्वविद्यालय हैं, ठीक है, उनका कुलाधिपति पूछा है तो इनका तो है राज्यपाल ही, परंतु ये जो देखिए राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर, जो राजस्थान में राज्य में जो केंद्रीय विश्वविद्यालय होता है ना, उनका कुलाधिपति राष्ट्रपति होता है, ठीक है, फिर वो उसमें कुलपति की नियुक्ति करता है, ठीक है। तो इनका जो है वो कुलाधिपति होता है राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, ठीक है। राजस्थान में राज्य में जो भी केंद्रीय विश्वविद्यालय होते हैं उनका कुलाधिपति रा-, राष्ट्रपति होता है, फिर वो इसमें कुलपति नियुक्त करता है। और जो राज्य के विश्वविद्यालय होते हैं उनमें कुलाधिपति राज्यपाल होता है, और वो उनमें जो नियुक्तियां की जाती है कुलपति की, वो भी राज्यपाल के द्वारा की जाती है। अगला सवाल है, किसकी सलाह पर राज्यपाल राजस्थान विधानसभा सदस्य की निर्योग्यता संबंधी मामलों का निर्णय करता है? जो राजस्थान में विधानसभा सदस्य होते हैं उनकी निर्योग्यता संबंधी मामलों का निर्णय जो है वो करता राज्यपाल है, पर किसकी सलाह पर करता है? पूछा है किसकी सलाह पर, तो निर्वाचन आयोग की सलाह पर करता है। और ये आर्टिकल है 192, ये भी याद रखिएगा, आर्टिकल 192 में बात कही हुई है कि राज्यपाल जो है विधानसभा सदस्यों की निर्योग्यता का निर्णय लेता है और किसकी सलाह पर? राज्य निर्वाचन आयोग जो होते हैं उनकी सलाह पर ये निर्णय लेते हैं। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान लोक सेवा आयोग के संबंध में गलत है? ठीक है, तो पहले हम सारे कथन देख लेते हैं। इसकी स्थापना दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास में हुई थी, सही है। प्रारंभ में इसके अध्यक्ष सहित चार सदस्य थे, हम आगे देखते हैं। अगला है कि उन्नीस सौ इक्यावन में राजप्रमुख द्वारा आयोग के कार्यों को नियमित करने के उद्देश्य से विनियम पारित किए गए, ये सही है। मुख्य न्यायाधीश एस के घोष को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, ये भी सही है। पर ऑप्शन जो दूसरा है, प्रारंभ में इसके अध्यक्ष सहित चार सदस्य थे, ये गलत है। प्रारंभ में इसके एक अध्यक्ष था प्लस दो सदस्य थे, तीन ही टोटल सदस्य थे जिनमें एक अध्यक्ष और दो सदस्य थे, चार सदस्य नहीं थे, तो ये कथन गलत हो गया। अगला सवाल, तो ये सवाल है सुमेलित कीजिए, ठीक है। इसमें है कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम है किस, कब ये अधिनियम आया था कि राज्य जो सरकार जो है वो भी मानवाधिकार जो है आयोग का गठन कर सकती है, तो वो आया था उन्नीस सौ तिरानवे में। तो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे। राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन, हमारा जो राजस्थान मानवाधिकार आयोग का गठन है वो हुआ था दो हज़ार में, ठीक है। कब हुआ था? बीस मार्च दो हज़ार को, ठीक है, बीस मार्च दो हज़ार को मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे को और राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ था दो हज़ार में। और मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम, संशोधन अधिनियम जो है वो आया था दो हज़ार छह में, जिसमें एक अध्यक्ष प्लस दो सदस्य कर दिए थे। राज, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में अधिसूचना, अधिसूचना जो है वो आई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। ये भी याद रखना है कब अधिसूचना आई थी और कब गठन हुआ था, ठीक है। अधिसूचना आई थी अठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, ये भी याद रखना, अठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे में राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की अधिसूचना आई थी और इसका गठन और उसने जो कार्य करना शुरू किया था वो शुरू किया था बीस मार्च दो हज़ार को, ठीक है, बीस मार्च दो हज़ार को। अगला सवाल है, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 2021 के गजट नोटिफिकेशन के उपरांत ग्राम सेवक को जाना जाता है, ठीक है। ग्राम सेवक को अब किस नाम से जाना जाता है? ग्राम विकास अधिकारी के रूप में, ठीक है। और ये भी याद रखना कि कौन से संशोधन अधिनियम के बाद, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 2021 के बाद 2021 में संशोधन हुआ था कि ग्राम सेवक को अब ग्राम विकास अधिकारी के रूप में जाना जाएगा, ठीक है। एक सवाल ये भी याद रखना पंचायती राज में कि ग्राम सेवक की जो नियुक्ति है नियुक्ति की जाए, ये जो सिफारिश है वो किसने की थी? तो गिरधारी लाल व्यास समिति थी उन्नीस सौ तिहत्तर में। उन्होंने ये सिफारिश की थी कि ग्राम सेवक जैसा पद भी बनाया जाए। ग्राम सेवक को अब जाना जाता है ग्राम विकास अधिकारी के रूप में 2021 के संशोधन के पश्चात, ठीक है। अगला सवाल है, 2017 के राष्ट्रपति चुनाव में राजस्थान विधानसभा के एक सदस्य का मत मूल्य क्या था? राष्ट्रपति के चुनाव में हमें पता है मत मूल्य निकालते हैं, तो राजस्थान के जो विधानसभा सदस्य हैं एक, उनका मत मूल्य कितना था? एक सौ उनतीस, ठीक है, याद रखना। अगला सवाल है, राजस्थान विधानसभा के किसी सदस्य के त्यागपत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यानी कि जो सदस्य त्यागपत्र देता है तो उसमें किस प्रकार वो दे सकता है, कब तक दे सकता है, क्या शर्तें हैं, ठीक है। तो इनमें से हमें देखना है कि कौन सा असत्य है। तो पहला कथन है, कथन हम इसलिए पढ़ लेते हैं ताकि हमें ध्यान में रहे कि ये प्रोसेस सही है त्यागपत्र देने की, या फिर ये कर सकता है इसको भी सदस्य, ठीक है। कोई सदस्य जो सदन में अपनी सदस्यता से त्यागपत्र देना चाहता है अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अध्यक्ष को सूचित करेगा, ये सही कथन है, ठीक है। यदि कोई सदस्य अध्यक्ष के समक्ष व्यक्तिगत उपस्थित होकर त्यागपत्र सौंपता और सूचित करता है कि त्यागपत्र स्वैच्छिक और असली है और अध्यक्ष के पास उसके विपरीत कोई सूचना अथवा ज्ञान नहीं है, अध्यक्ष तुरंत त्यागपत्र स्वीकार कर सकता है, ठीक है। अध्यक्ष को जो त्यागपत्र देता है सदस्य और उसको पता हो कि इसके बारे में कोई सूचना नहीं है, ये किसी ने कोई कंप्लेन नहीं की है कि इसने दबाव में त्यागपत्र दिया है, ठीक है, अगर इसके पास ऐसी कोई सूचना नहीं है तो वो त्यागपत्र स्वीकार कर सकता है। यदि अध्यक्ष को त्यागपत्र पोस्ट अथवा किसी अन्य के माध्यम से प्राप्त होता है, अध्यक्ष स्वयं की संतुष्टि के लिए कि त्यागपत्र स्वैच्छिक और असली है जांच करवा सकता है जैसा वह उचित समझे, ठीक है। इसमें अध्यक्ष जो है निर्णय ले सकता है, अगर वो चाहे तो त्यागपत्र की जांच भी करवा सकता है कि ये असली है या नहीं है, ठीक है। और अगला है कि कोई सदस्य अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को सौंपने के तीस दिनों के भीतर अपना त्यागपत्र वापस ले सकता है, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, तीस दिनों के भीतर वो अपना त्यागपत्र वापस नहीं ले सकता, यानी कि ये कथन गलत है। और जो ऊपर के तीन कथन थे वो सही थे, वो भी पढ़ लेना ताकि ध्यान में रहे, ठीक है। अगला सवाल है, राजस्थान विधानसभा की लोक लेखा समिति के सदस्यों का कार्यकाल है। तो लोक लेखा समिति के जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल होता है सिर्फ एक वर्ष का, ठीक है, याद रखना। अगला सवाल है, निम्न में से किन्होंने राजस्थान विधानसभा में हाल ही में डिजिटल म्यूजियम का उद्घाटन किया? तो किया था मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना ने, ठीक है। राजस्थान सिविल सेवा अपीलीय अधिकरण की जयपुर पीठ के क्षेत्राधिकार में आने वाले संभागों के सही समूह को पहचानें, यानी कि जो जयपुर पीठ के क्षेत्राधिकार में आते हैं ना अपीलीय अधिकरण में, वो कौन कौन से संभाग है, ठीक है। तो उनमें है एक तो जयपुर, अजमेर, भरतपुर और कोटा, ये चार संभाग जो है वो आते हैं जयपुर पीठ के क्षेत्राधिकार में, और बाकी के हैं वो आते हैं जोधपुर पीठ के क्षेत्राधिकार में, ठीक है। चार कौन से हैं? जयपुर, अजमेर, भरतपुर और कोटा।
अगला सवाल है, आमागढ़ लेपर्ड रिजर्व निम्न में से किस शहर में स्थित है? ठीक है, तो आमागढ़ कहाँ स्थित है? जयपुर में। ठीक है, उस समय करंट में चल रहा था तो इस वजह से क्वेश्चन पूछ लिया गया। अगला सवाल है, राजस्थान के निम्नांकित में से किस जिले में साक्षरता दर सबसे कम है? साक्षरता दर पूछिए कि सबसे कम कहाँ पे है, तो वो है जालोर में। सबसे कम जालोर में और सबसे अधिक कोटा में है। ठीक है, कम का पूछा है तो जालोर में। अगला सवाल, राजस्थान की पहली जनजाति हॉकी अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? पहली जनजाति हॉकी अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? तो वो उदयपुर में स्थापित की गई है। ठीक है, पहली जनजाति हॉकी अकादमी। अगला सवाल है, पृथ्वी के महाद्वीपीय भाग पर सबसे गहराई वाला बिंदु अवस्थित है, तो वो अवस्थित है अंटार्कटिका में। ठीक है, अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, भूमंडलीय पवनें प्रमुखतया निर्भर करती है। वायुदाब पेटियों का उद्भव, पृथ्वी का घूर्णन, वायुमंडलीय आर्द्रता, महाद्वीप और महासागरों का वितरण। ठीक है, इनमें से तीन जो प्रमुख कारण हैं वो बताने हैं, प्रमुख जो निर्भर करती है उन पर। ठीक है, भूमंडलीय पवन वायुदाब पेटियों के उद्भव पर तो करेगी, सही है ये। पृथ्वी का घूर्णन भी है जो उनके भूमंडलीय पवनों के लिए, और महाद्वीप और महासागरों का वितरण भी एक प्रमुख कारण है। ठीक है, तो ए बी डी इसमें सही हो जाएगा कि प्रमुख कारण जो है वो ये तीन है। ठीक है, वायुमंडलीय आर्द्रता इतना इफेक्ट नहीं करते जितना ये तीन करते हैं, वायुदाब पेटियों का उद्भव, पृथ्वी का घूर्णन और महाद्वीप और महासागरों का वितरण। ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत के पठारों का पश्चिम से पूर्व सही क्रम क्या है? अब हमें पूछा है कि पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम क्या है। ठीक है, तो देख लेते हैं इनमें से कौन सा सही होगा। दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, दंडकारण्य पठार एवं मेघालय पठार। ठीक है, तो पहले आ जाएगा इसमें ये चार है, अब इनमें से चारों में देख लेते हैं स्थिति क्या होगी। ठीक है, तो सबसे पहले आएगा दक्कन का पठार। ठीक है, सबसे पहले आएगा दक्कन का पठार। ठीक है, उसके बाद आएगा दंडकारण्य का पठार। ठीक है, फिर आएगा छोटा नागपुर का पठार और सबसे पूर्व में आएगा, सबसे पूर्व में आएगा मेघालय का पठार। ठीक है, लाइन से याद रखना है, पहले दक्कन का पठार, फिर दंडकारण्य का पठार, फिर छोटा नागपुर का पठार और फिर मेघालय का पठार। ठीक है, चारों की स्थिति इस प्रकार से है। ठीक है, तो पश्चिम से पूर्व की ओर हो जाएगा ये, तो इसका सही आंसर होगा ये, पश्चिम से पूर्व की ओर पहले दक्कन का पठार, फिर दंडकारण्य पठार, फिर छोटा नागपुर का पठार और फिर सबसे पूर्व में मेघालय का पठार। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी सह्याद्री के पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नहीं है? यानी कि पश्चिमी जो सह्याद्री है उसके पश्चिम में बहने वाली नदी नहीं है। ठीक है, तो मंडोवी, शरावती, भारतपुजा सभी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, परंतु जो इंद्रावती है, इंद्रावती नदी है उड़ीसा की मुख्य नदी। ठीक है, उड़ीसा में इसका उद्गम स्थल है और ये गोदावरी नदी की सहायक नदी है और इस पर एक मतलब जलप्रपात है चित्रकूट।
ठीक है, ये याद रखिएगा, चित्रकूट जो जलप्रपात है उससे भारत का नियाग्रा भी कहते हैं और ये दंडकारण्य पठार से होकर गुजरती है। ठीक है, इंद्रावती नदी के बारे में एक तो इसका उद्गम स्थल है उड़ीसा, ठीक है, गोदावरी की सहायक नदी है, इस पर चित्रकूट जलप्रपात है जिसे भारत का नियाग्रा भी कहते हैं और ये दंडकारण्य पठार से गुजरती है। अगर आप भारत में जो पठारों के बारे में पढ़ेंगे तब आप दंडकारण्य पठार में इंद्रावती का नाम, नदी का नाम जरूर आएगा। ठीक है, तो ये पश्चिम की ओर नहीं बहती है क्योंकि ये तो गोदावरी की सहायक नदी है, तो इस तो बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। अगला सवाल है, भारत में उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन पाए जाते हैं। ठीक है, उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन पाए जाते हैं, वो पाए जाते हैं हमारे तमिलनाडु तट के सहारे। ठीक है, तमिलनाडु तट के सहारे पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन। अगला सवाल है, गैर जीवाश्म ईंधन वर्ग में भारत में कौन से गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत की सर्वाधिक संस्थापित उत्पादन क्षमता पाई जाती है? ठीक है, सर्वाधिक उत्पादन क्षमता पाई जाती है गैर परंपरागत स्रोतों में, वो है सौर ऊर्जा। ठीक है, याद रखिएगा कौन से की, सौर ऊर्जा की। भारत में बिजनेस एक्सपेक्टेशन इंडेक्स निम्न में से कौन सा संगठन प्रकाशित करता है? बीईआई रिपोर्ट जो वो कौन सा संगठन प्रकाशित करता है बीईआई इंडेक्स? तो वो करता है भारतीय रिजर्व बैंक। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो बिजनेस एक्सपेक्टेशन इंडेक्स जो है वो संगठन प्रकाशित करता है। अगला सवाल है, 1919 के अधिनियम ने भारत में पहली बार किस व्यवस्था की शुरुआत की थी? तो इनमें से किस व्यवस्था की शुरुआत की थी 1919 के अधिनियम से? तो प्रत्यक्ष निर्वाचन की। ठीक है, अगला सवाल है, भारत शासन अधिनियम 1935 के अनुसार प्रस्तावित संघीय विधायिका के उच्च सदन का नाम क्या था? अब हमें पूछा है कि 1935 जो अधिनियम आया था उसके अनुसार उच्च सदन का नाम क्या था? उच्च सदन है यानी राज्य परिषद है। ठीक है, तो उसे कहते थे काउंसिल ऑफ स्टेट। उच्च सदन का नाम था काउंसिल ऑफ स्टेट। देखिए इसमें एक ऑप्शन है काउंसिल ऑफ स्टेट्स, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, काउंसिल ऑफ स्टेट ही था सिर्फ। ठीक है, यानी राज्य परिषद। और निम्न सदन का नाम था संघीय सभा। ठीक है, अगला सवाल है, संविधान की उद्देशिका की कौन सी विशेषता निर्वाचित राष्ट्रपति द्वारा प्रकट होती है? ठीक है, जो निर्वाचित राष्ट्रपति को दर्शाती है। ठीक है, तो जो हमारी प्रस्तावना थी उसमें ऐसा कौन सा शब्द है या कौन सी ऐसी विशेषता है जो निर्वाचित राष्ट्रपति को प्रकट करती है? तो वो है गणतंत्र। गणतंत्र शब्द जो है वो दर्शाता है निर्वाचित राष्ट्रपति के पद को। ठीक है, अगला सवाल है, अगला सवाल है, हमें दो सूचियां दी गई है, ठीक है, उनका मिलान करवाना है। अनुच्छेद दिए गए हैं एक तरफ और उनसे संबंधित कुछ विशेषता या फिर जो उनमें प्रावधान किए गए हैं उनके बारे में लिखा गया है। ठीक है, तो इसमें पहला है कि उम्मीदवारों के पूर्व आचरण के संबंध में जानने का मताधिकार का आधार। ठीक है, ये जो आधार है या जो अधिकार है वो दिया जाता है उन्नीस एक के ए में। ठीक है, एकांतता का आधार, ठीक है, अनुच्छेद 21 में जो जीवन का अधिकार है उसमें ही शामिल है एकांतता का अधिकार। ठीक है, यानी अनुच्छेद 21 में शामिल है। शिक्षा का अधिकार है वो इक्कीस ए में शामिल है।
मानव दुर्व्यवहार का प्रतिषेध, मानव दुर्व्यापार का प्रतिषेध हमें पता है अनुच्छेद तेईस में शामिल है, ठीक है। तो शिक्षा का अधिकार हो गया इक्कीस ए में, ठीक है, बयासीवां संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत इक्कीस ए में आया था शिक्षा का अधिकार। एकांतता का अधिकार आ गया अनुच्छेद इक्कीस के तहत। मानव दुर्व्यवहार का प्रतिषेध है वो आ गया अनुच्छेद तेईस के अंतर्गत। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से क्या स्वतंत्रता के मूल अधिकार में शब्द से शामिल नहीं है? ठीक है, तो संघ बनाने की स्वतंत्रता हाँ अनुच्छेद उन्नीस के तहत दी गई। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता भी अनुच्छेद उन्नीस के तहत दी गई है। अंतःकरण की जो स्वतंत्रता है वो दी गई है अनुच्छेद पच्चीस के तहत, ठीक है। ये अनुच्छेद कौन से के तहत दी गई है? अनुच्छेद पच्चीस के तहत हमें दी गई है और ये आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है ये, ठीक है। शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता, यानी ये तीनों जो है वो अनुच्छेद उन्नीस में शामिल है, ठीक है। ये तीनों जो है वो अनुच्छेद उन्नीस में शामिल है और जो अनुच्छेद पच्चीस में है वो है अंतःकरण की स्वतंत्रता, तो इसमें सही आंसर ये होगा। अगला सवाल है, निम्नांकित में से कौन भारत के संविधान के भाग चार क में सम्मिलित नहीं है? ठीक है, इसमें यानी जो मूल कर्तव्य उनमें सम्मिलित नहीं है। हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा की रक्षा करना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य, ये सम्मिलित है। हिंसा से दूर रहना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है, ये भी सही है। प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है, ये भी सही है। हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी का आदर करना और भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है, ये जो है शब्द से भारत के जो मूल अधिकार है, संविधान के जो मूल अधिकार है उनमें शामिल नहीं है, तो इसका सही जवाब ये होगा। अगला सवाल अगला सवाल है जो हमें डीपीएसपी है वो दिए गए हैं और पूछा है कि कौन है जो संविधान संशोधन से जोड़े गए, इनमें से तीन दे दिए गए हमें डीपीएसपी में जो है। पहला है समान न्याय तथा निःशुल्क विधिक सहायता, इसको जो है वो जोड़ा गया था समान निःशुल्क अनुच्छेद उनचालीस ए के तहत है, ठीक है, अनुच्छेद उनचालीस ए के तहत है, कैपिटल ए के तहत है। और कौन से अनुच्छेद के तहत, कौन से संविधान संशोधन के तहत, तो बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसके तहत जो है इसको ऐड किया गया था समान न्याय व निःशुल्क विधिक सहायता को। और जो सहकारी समितियों का उन्नयन है, जो अनुच्छेद तैंतालीस है उसके बी में इसको ऐड किया गया था, वो कब किया गया था, सत्तानवेवां जो संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत, यानी कि दो हज़ार ग्यारह में। और सी है काम का अधिकार, तो काम का अधिकार जो मुख्य संविधान है उसमें ही ये था अनुच्छेद इकतालीस के तहत। तो जो ए और बी है उनको जोड़ा गया है संविधान संशोधन के तहत, समान न्याय व निःशुल्क विधिक सहायता को और सहकारी समितियों के उन्नयन को, ठीक है। अगला सवाल है, अगला सवाल है कि भारत के राष्ट्रपति की पदावधि के संबंध में निम्नलिखित कथनों का कौन सा सही नहीं है, ठीक है, गलत कथन पूछा है। तो पहला है कि राष्ट्रपति अपने पद धारण की तारीख से पाँच वर्ष की अवधि तक पद धारण करेगा। हाँ, पद धारण की तारीख से, ये भी याद रखना, पद धारण की तारीख से पाँच वर्ष की अवधि तक, ठीक है। दूसरा है राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना पद त्याग सकेगा। ये गलत कथन है। अपना त्याग पत्र जो है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देता है, ठीक है, ना कि मुख्य न्यायाधीश को।
संविधान का अतिक्रमण करने पर राष्ट्रपति का अनुच्छेद इकसठ में उपबंधित रीति से चलाए गए महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है, ठीक है। अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग की पूरी प्रक्रिया है। राष्ट्रपति अपने पद की अवधि को समाप्त हो जाने पर तभी पद धारण करता है जब उत्तराधिकारी आ जाता है। ये तीनों कथन सही है, ये भी ध्यान में रखना। और गलत कथन क्या है कि राष्ट्रपति जो अपना त्यागपत्र है वो उपराष्ट्रपति को देता है, ना कि मुख्य न्यायाधीश को, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच का संचार का चैनल बनाता है, ठीक है। तो कौन सा अनुच्छेद के तहत, तो अनुच्छेद है 78, ठीक है। इसमें क्या है कि प्रधानमंत्री का कर्तव्य है कि वो राष्ट्रपति को सूचना दे, ठीक है। सूचना का जो है कर्तव्य बताया गया है प्रधानमंत्री का, तो वो राष्ट्रपति और जो मंत्रिपरिषद है उसके बीच में संचार का कार्य करता है, ठीक है। अगला सवाल है, अगला सवाल हमें कूटों से पूछा गया है कि जो कूट दिए गए हैं, सूची दी है, उनका मिलान करना है। तो हमें यहाँ पार्टी दी गई है और उनका गठन किसने किया गया था वो पूछा है, ठीक है। तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी है, उसका गठन किया था आचार्य नरेंद्र देव ने। भारत की कम्युनिस्ट पार्टी है, उसका किया था एन के गोपालन ने। और जो भारतीय जनसंघ है उसका किया था दीनदयाल उपाध्याय ने। और स्वतंत्र पार्टी का सी राजगोपालाचार्य ने, ठीक है। अगला सवाल है, 1955 में ऐतिहासिक एफ्रो एशियन सम्मेलन का आयोजित कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था बांडुंग इंडोनेशिया में, ठीक है। 1955 में जो सम्मेलन हुआ था एफ्रो एशियन सम्मेलन, वो हुआ था बांडुंग इंडोनेशिया में। अगला सवाल है, अगला सवाल है कि कौन सा सुमेलित नहीं है? विजयलक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रथम महिला अध्यक्ष, सही है। चीन में रजनीनाथ गेहर खान संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की अध्यक्षता की, सही है। नगेंद्र सिंह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की अध्यक्षता की, सही है। हंसा मेहता संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की प्रथम महिला अध्यक्ष, गलत कथन है, ठीक है। और ये तीन आप याद रख लेना, ठीक है। अगला सवाल है, अगला सवाल, राजस्थान में विंध्यन कगार किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? ठीक है, विंध्यन कगार क्षेत्र पूछा है तो वो पाए जाते हैं हमारे धौलपुर करौली क्षेत्र में, ठीक है। धौलपुर करौली क्षेत्र है, वहां पाए जाते हैं विंध्य कगार क्षेत्र। आगे अगला सवाल है, कोपेन के अनुसार राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा जलवायु प्रकार नहीं पाया जाता है? ठीक है, ए डब्ल्यू पाया जाता है, बी एस एच डब्ल्यू भी पाया जाता है, सी डब्ल्यू जी भी पाया जाता है, पर बी डब्ल्यू के डब्ल्यू जैसा कोई भी जलवायु का प्रकार जो है वो राजस्थान में नहीं पाया जाता है, ठीक है। अगला सवाल है, नदी जो कि वन की आस के रूप में जानी जाती है, तो पता है वन की आस बनास, ठीक है, सही आंसर होगा इसका बनास नदी। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा जिलों का समूह है राजस्थान में सर्वाधिक कुल वन क्षेत्र घेरता है? ठीक है, तो उदयपुर चित्तौड़गढ़ तो है ही है। अगर इन दो ऑप्शन में कंफ्यूज होते हैं तो उदयपुर चित्तौड़गढ़, बारां व करौली या झालावाड़ व टोंक, तो उदयपुर चित्तौड़गढ़, बारां और करौली जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। ये सर्वाधिक कुल वन क्षेत्र जो है वो घेरते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का अलसी उत्पादक प्रदेश है, जहां अलसी का उत्पादन किया जाता है? तो वह है हाड़ौती प्रदेश, ठीक है। अलसी का जो उत्पादक क्षेत्र है वो कौन सा है? हाड़ौती प्रदेश, ठीक है। अगला सवाल है, अगला सवाल है कि राजस्थान में भील जनजाति द्वारा मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि कहलाती है। यानी कि जो भील जनजाति है वो मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि क्या कहलाती है, ठीक है। एक तो पहाड़ों में की जाने वाली कृषि होती है और एक होती है मैदानों में, ठीक है। जो पहाड़ों में की जाती है उसको तो कहते हैं चीमाता, ठीक है। इसको ऐसे याद रख लेना कि माता जी का मंदिर कहाँ होता है? पहाड़ों पर, तो चीमाता, यानी कि पहाड़ों पर जो कृषि की जाती है वो हो गई चीमाता कृषि। और जो मैदानों में कृषि की जाती है और पीछे क्या बच गया फिर दजी, तो जो मैदानों में की जाती है वो दजिया हो गई, और जो पहाड़ों में की जाती है वो चीमाता। माता रानी पहाड़ों पे रहती है तो पहाड़ी कृषि को क्या हो गया? चीमाता कह देंगे। और फिर बच जाएगी सिर्फ दजिया, तो फिर मैदानी भागों में दजिया कृषि की जाती है भील जनजाति द्वारा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजस्थान में लिंगानुपात के बारे में जनगणना 2011 के अनुसार सही नहीं है, ठीक है। तो 2011 के अनुसार ग्रामीण लिंगानुपात जो है वो राजस्थान में 933 सही है, और जो नगरीय लिंगानुपात है वो है 914 सही है। बाल लिंगानुपात जीरो से छह आयु समूह का जो बाल लिंगानुपात है वो है आठ सौ अठानवे, गलत है, ठीक है। बाल लिंगानुपात राजस्थान में ट्रिपल एट, ठीक है, और बाल लिंगानुपात सर्वाधिक है बांसवाड़ा में, ठीक है। तो ये कथन गलत है। बाल लिंगानुपात जो है वो ट्रिपल एट है, ना कि आठ सौ अठानवे। राजस्थान के कौन से जिले में वृहत उद्योगों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है? लार्ज सेल इंडस्ट्रीज जो है वो हमारे राजस्थान में अलवर जिले में सर्वाधिक पाई जाती है, ये याद रखना, ठीक है। अगला सवाल है, अगला सवाल है हमें पर्यटन स्थल दिए गए हैं और जो पर्यटन सर्किट है, ठीक है, वो बताने हैं कि ये जो पर्यटन स्थल है वो कौन से पर्यटन सर्किट में। घना पक्षी विहार है तो सर्किट से पता चल रहा है कि कहाँ से कहाँ पे होगा, ठीक है, ये अलवर सर्किट में होगा, ठीक है। गागरोन का किला झालावाड़ में, तो वो हाड़ौती सर्किट में हो जाएगा। ब्रह्म मंदिर जयपुर सर्किट में हो जाएगा, और जो गणेश्वर उत्खनन स्थल है सीकर में होने के कारण शेखावाटी सर्किट में हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस सभ्यता को धूलकोट भी कहते हैं? ठीक है, किस सभ्यता को कहते हैं? आहड़ की सभ्यता को धूलकोट की सभ्यता, कोट व गोरे की सभ्यता भी कहते हैं, ठीक है। लाल और पीले मृद भांडों की सभ्यता भी कहते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता कांतली नदी के उद्गम पर स्थित है? तो हमें पता है कांतली नदी के उद्गम पर स्थित है गणेश्वर सभ्यता, ठीक है। अगला सवाल, रणथंभौर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? तो रणथंभौर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? गोविंद राज, ठीक है। अगला सवाल, हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध का मैदान किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में स्थित है? राजसमंद में, ठीक है, हल्दी घाटी राजसमंद में स्थित है। अगला सवाल है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ के महाराणा कौन थे? मेवाड़ के जो महाराणा थे वो थे महाराणा स्वरूप सिंह अठारह सौ सत्तावन में।
ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ के महाराणा थे महाराणा स्वरूप सिंह। मोतीलाल तेजावत का जन्म कहाँ हुआ? तो मोतीलाल तेजावत जी का जन्म हुआ था कोलियारी में। ठीक है, इसका सही जवाब होगा कोलियारी। उदयपुर में स्थापित देश हितैषिणी सभा का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देश हितैषिणी सभा का मुख्य उद्देश्य था विवाह संबंधित कठिनाइयों का समाधान करना। ठीक है, देश हितैषिणी सभा कहाँ थी? उदयपुर में, और इसका मुख्य उद्देश्य था विवाह संबंधित कठिनाइयों का समाधान करना। तनसुख लाल मित्तल किस प्रजामंडल संगठन के नेता थे? तो ये थे कोटा राज्य प्रजामंडल जो है उसके संगठन के नेता थे तनसुख लाल मित्तल। ठीक है, अगला अगला सवाल है, बरड़ का किसान आंदोलन किस भूतपूर्व देसी रियासत से संबंधित है? ठीक है, तो बूंदी का किसान आंदोलन कह लो या बरड़ का किसान आंदोलन एक ही बात है, तो ये बूंदी रियासत से संबंधित है। ठीक है, अगला सवाल है, वर्तमान राजस्थान राज्य के गठन की सारी प्रक्रिया पूर्ण हुई थी? तो हमें पता है कि उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ठीक है, लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर स्थित है तिलवाड़ा बाड़मेर में। ठीक है, अगला सवाल, सूर्य और विष्णु के सम्मिलित भाव की प्रतिमा किस मंदिर में प्राप्त होती है? ठीक है, सूर्य और विष्णु के सम्मिलित भाव की प्रतिमा होती है सूर्य मंदिर झालरापाटन झालावाड़ में। ठीक है, अगला, बूंदी के तारागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? तो बूंदी का जो तारागढ़ दुर्ग है उसका निर्माण करवाया राव बर सिंह ने। ठीक है, राव बर सिंह ने बूंदी के तारागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया। अगला सवाल, महिला चित्रकारों कमला एवं इलायची के नाम किस चित्र शैली से संबंधित है? ठीक है, तो कमला और इलायची के जो नाम है वो संबंधित है नाथ द्वारा जो चित्र शैली है उससे संबंधित है इन दोनों के नाम, कमला व इलायची। मुख्य चित्रकार महिला चित्रकार थी। ठीक है, तो इसके साथ ही जो सेकंड ग्रेड का जीके का ग्रुप जो ग्रुप सी का पेपर है वो भी कंप्लीट हो चुका है। ग्रुप डी और ग्रुप सी दोनों हमने जीके के पेपर कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, और इसके साथ ही ठीक है अब क्लास कंप्लीट होती है और बने रहिए Ziva Study के साथ। धन्यवाद।